नमस्का दोस्तों तो आज Tecno Camon 17 और 17 Pro इंडिया पे लांच हो चुका है एक का प्राइज है 13,000 दूसरे का प्राइज है 17,000 रुपाई यह जो 13,000 रुपाई बाला Tecno Camon 17 इसके साथ अल्रेडी मैंने रियल में नार्जो 30 का कॉंपरेंस विडियो बना दिया है इस साइड में इसके बार में जानेंगे तो चलिए शुरू करते है आज का वीडियो भी नहीं कोई वक्त का बार आज का वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप गैज़रो चनल पे नए है और ऐसे वीडियो आगे भी दिखना चाहते तो गैज़रो चनल का साब सेकाना बिल्कुल हमाद भूलिएगा तो दोनों स्मार्फ़ों का हम कॉंबर्जन करेंगे दोनों का कलर को देखके टेक्नो कैमोन 17 इसका टोटल तीन कलर लॉंच हुआ है ब्लैक, सिल्बर और ग्रीन और यह जो रेड्मी नोट 10 इसका भी तीन कलर अवेलेवेल है ब्लैक, हॉइट और ग्रीन आगर अगर हम दोने के डाइमेंशन के बार में बात करें, टेक्नो का थीकने से 9 mm और इसका ओएटे 193 ग्राम और रेड्मी नोट 10 का थीकने से 8.3 mm और इसका ओएटे 180 ग्राम तो अब देख सकते कि ए जो रेड्मी नोट 10 एक कॉंपेरिटिबली बहुत ज्यादा हलका बार पतला अगर हम दोने के डिस्प्ले के बार में बात करें, टेक्नो भी आपको मिलेगा 6.8 फुल इसदी प्लास आईपेल से लसी डिस्प्ले जिसका स्क्रीन का रिप्रेशेट है 90 हर्च लेकिन रेड्मी पे आपको मिलेगा 6.43 फुल इसदी प्लास सूपर एमोलेट डिस्प्ले इ अगर दोने के टस्प्लेंग रेट की बार में बात करें, तो टेक्नो का टस्प्लेंग रेट है 180 हर्च लेग में डेखने को नहीं मिलेगा तो इसका मतलब दोनों स्मार्ट्वोन के बीज में ए जो टेक्नो ए गेमिंग में आपको ज्यादा मदद करेगा, रेडमी के प्रोसेसर जो की 12-nanometer architecture पे बनाए और Redmi Note 10 में आपको मिलेगा Snapdragon 678 processor एक 11-nanometer architecture पे बनाए टेक्नो का Antutu score 2,10,000 के असपास Redmi का Antutu score 2,23,000 के असपास तो इसका मतला दोनों smartphone को जो performance वो overall same ही होगा इसका बाद आपको आपको मिलेगा 64, 8, 2 और 2MP का back camera उसके साथ quad LED flash front में मिलेगा 16MP camera उसके साथ dual LED flash और Redmi पे आपको मिलेगा 48, 8, 2, 2MP का back camera उसके साथ dual LED flash front में आपको मिलेगा 13MP का camera उसके साथ कोई dedicated flash नहीं तो इस जाएखा पे गारिंटीड एक जो Tecno Camon 17 camera के बावले बेटर पार्फोर्म करेगा इसमें आपको obviously better quality का back camera और better quality का front camera देखने को मिलता है इसके बाद हम बात करेंगे दोने के RAM और ROM के बारे में Tecno Camon 17 इसका एक एक विरियंट लांच हो आए जो कि यह 6GB, 120GB विरियंट Redmi Note 10 इसका टूटल दो विरियंट आवेलेबल है 4, 64GB और 6, 120GB दोने स्मार्टपोन में आपको 2 plus 1 card slot देखने को मिलेगा इसका मदा 2 SIM card और SD card हम सेम टाइम में इस्तमल कर पाएंगे इसका बाद आगा हम दोने के RAM और ROM quality के बार में बात करें तो दोने स्मार्टपोन में इधार LPDDR4X quality का RAM देखने को मिलेगा लेकिन जो Tecno इसका internal storage का quality है EMMC 5.1 और जो Redmi Note 10 इसका internal storage का quality है UFS 2.2 इसका बाद आगार हम दोने के audio के बार में बात करें Redmi पर आपको dual stereo speaker मिलता है Tecno पर आपको single speaker देखने को मिलता है अगर battery के बार में बात करें Tecno और Redmi दोनों पर आपको 5000 image बात करें लेकिन Tecno पर आपको 18W का fast charge का support मिलेगा लेकिन Redmi पर आपको 33W का fast charge का support मिलेगा और दोनी स्मार्ट्पोन में जो connectivity बापको मिलेगा USB Type-C इसका बात आगा हम दोने के port के बार में बात करें तो दोनी स्मार्ट्पोन में आपको 3.5mm jack देखने को मिलेगा Redmi पर आपको side monitor fingerprint sensor मिलेगा Tecno पर आपको backside fingerprint sensor मिलेगा और अगर मैं अपनी बात करूँ मैं थोरा सा side mounted या फिर in display fingerprint sensor ज्यादा प्रेफर करता हो compared to backside fingerprint sensor इसका बात आगा हम दोने के OS के बार में बात करें तो दोनी स्मार्ट्पोन में आपको currently Android 11 मिलेगा यह जो Redmi इसका user interface है MIUI version 12 और Tecno का user interface है HiOS 7.6 इधर मैं मेरे personal experience से एई कहाना चाहूँगा कि MIUI का user interface मुझे थोरा सा बेटर लगा मानला बहुत ही बेटर लगा compared to HiOS 7.6 इसका बात आगा फाइनली दोने के प्राइस के बार में बात करें तो आप बाड़ी इस वीडियो के conclusion की तो 13,000 में कौन सा बेटर है Redmi या फिर टेक्नो इनेक्स साथ देखने के बाद आपको सारा confusion क्लियर हो जाएगा जैसे कि अब देख सकते हैं अगर आप 13,000 रुपई पे टेक्नो के साथ जाते तो आपको मिलेगा bigger display, 90Hz refresh rate और 180Hz touch sampling rate, better quality back camera, front camera और सेम प्राइस पॉन में आपको ज्यादा RAM और ज्यादा internal storage मिलेगा लेकिन अगर आप Redmi के साथ जाते तो इसमें आपको better quality internal storage मिलेगा dual stereo speaker मिलेगा, better quality charger मिलेगा, super AMOLED डिस्पले आपको मिलेगा तो देखे, वीडियो के आकर में मैं यहीं चीस कहना चाहूँगा जाब Redmi Note 10 12000 में launch हुआ था, उस price point बे एकदम unbeatable smartphone था लेकिन जाब से यह smartphone का price भर के 13000 हो चुका है तो मेरे खाल से उतना cost effective अभी नहीं है और क्योंकि आज यह Tecno Camon 17 launch हो चुका है तो इसलिए मेरे खाल से, अगर मैं आपनी भात करूँ अगर मैं आभी कोई 13000 के अंतर smartphone लेने जाओ तो मेरा पहला choice होगा Tecno Camon 17 क्योंकि देखे, आज कल के जमान पे आगर हम 64GB memory बाला smartphone इस्तमाल करते तो वो एकदाँ minimum होता है अगर 120GB होगा, तो यह आपके smartphone ज्यादा जिन तक फास्ट रहेगा क्योंकि for example, अगर आप Redmi Note 10 लेंगे एक साल के आसपास अगर आप इस्तमाल करेंगे उसका जो storage वो almost 50GB के भर जाएगा यह मैं आपको guarantee देता हो चाहिए उसमें UFS 2.1, 3.1 कोई भी storage quality हो अगर इतना ज्यादा storage full हो जाएगा तो एक smartphone 100% slow होई जाएगा इसलिए मेरे खाल से इस price point आपको techno चूज करना चाहिए क्योंकि इसमें आपको 120GB internal storage मिलेगा अगर एक साल इस्तमाल करने के बाद 50GB अगर उसका full भी हो जाता है फिर भी बाकी का storage खाली रहेगा इससे आपके overall smart phone तो से ज्यादा fast रहेगा और एचीस अपको मानना ही पड़ेगा Redmi Note 10 का जो 48MP वो सही है लेकिन techno का जो 64MP और और भी बेटा clarity वाला photo आपको provide करेगा इसलिए वीडियो के आखर में मैं एचीस कहना चाहूंगा अगर मेरा budget अभी है 13,000 रूपाए तो मैं 100% techno Camo 17 चूस करूँगा पैसे आप मुझे आप मुझे ज़रू बतना 13,000 रूपाए पर आप कौन से चूस कहना चाहेंगे techno या फिर Redmi इसके बारे मुझे आप कॉमेशनर में गयाना बिलकुल इमा धुखी लिएगा तो मिलते आगले वीडियो पे तब तक stay tuned and always remember think positive, be positive thank you